आप लोगों ने हाल ही के समय में देखा होगा कि जो हमारा पड़ोसी पाकिस्तान है, यहाँ राजनीतिक उठापटक चल रही थी और उसके बाद आपने देखा है कि इमरान खान को गद्दी छोड़नी पड़ी और अब नए प्रधानमंत्री पाकिस्तान के शहबाज शरीफ बन चुके हैं। और याद रखिए कि उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारत का ही हिस्सा था पाकिस्तान, लेकिन आप देखिए कुछ स्वार्थी नेताओं के कारण पाकिस्तान भारत से अलग हो जाता है। और आप देखते हैं उन्नीस सौ इकहत्तर तक बांग्लादेश भी पाकिस्तान का ही हिस्सा रहता है। उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाकिस्तान की बीच लड़ाई होती है और बांग्लादेश की आज़ादी को लेकर, और उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश आज़ाद हो जाता है। और आप देखेंगे उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी और आप सभी जानते हैं कि एकमात्र अभी तक प्रधानमंत्री हुई महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी। अभी पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के बारे में इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि यहाँ जो विदेश मंत्री बनाई गई हैं वो काफ़ी चर्चा में बनी हुई हैं। वो अपनी खूबसूरती के कारण भी कई बार चर्चा में आ जाती हैं और हमेशा चर्चा में बनी रहती हैं, दुनिया भर में चर्चा में बनी रहती हैं। और कई बार क्या रहता है कि ये बयानबाजी के कारण भी चर्चा में बनी रहती हैं। और आप देखेंगे कि इमरान खान पर काफ़ी ये कटाक्ष भी करती रहती थी। और बिलावल जो भुट्टो है इनका काफ़ी इन्हें लवर भी माना जाता है, इस कारण भी आप देखिए लव स्टोरी के कारण भी इस चर्चा में रही हैं, आपकी स्क्रीन पर दिखाई भी दे रही होंगी। और इनका नाम है ही, हिना रब्बानी। क्या? हिना रब्बानी। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ के मंत्रिमंडल में सैंतीस सदस्यीय सदस्यों ने आखिरकार मंगलवार को शपथ ली है और इसमें एक नाम की चर्चा पाकिस्तान के साथ भारत में भी खूब हो रही है। वह नाम है हिना रब्बानी खान खार का। हिना पाकिस्तान की कैबिनेट की सबसे खूबसूरत महिला मंत्री है। हिना को विदेश राज्य मंत्री बनाया गया। इससे पहले भी वह विदेश मंत्री रह चुकी हैं, ये पहली बार नहीं है, इससे पहले भी वो विदेश मंत्री रह चुकी हैं। और उनकी खूबसूरती के चर्चे पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में है, आप समझ रहे हैं। और हिना रब्बानी की अगर हम लोग जन्म की बात करें तो आप देखेंगे कि उन्नीस नवंबर उन्नीस सौ सतहत्तर को इनका पाकिस्तान के पंजाब स्थित मुल्तान में इनका जन्म हुआ था और जाट परिवार से ताल्लुक रखती हैं। उनके पिता गुलाम नूर रब्बानी खार एक रसूखदार राजनीतिक शख्सियत थे, वह भी सांसद बन रहे हैं। तो hina rabbani khar का जन्म कब होता है? उन्नीस नवंबर उन्नीस सौ सतहत्तर को। कब? उन्नीस सौ सतहत्तर में। इन्होंने आप देखेंगे कि हिना रब्बानी ने Lahore university of management sciences से बीएससी इकोनॉमिक्स ऑनर्स की पढ़ाई की है। इसके बाद इन्होंने एमएससी करने के लिए वह अमेरिका चली गई हैं। और आप देखिए बड़े-बड़े जो राजनेता होते हैं, भारत के हों फिर चाहे पाकिस्तान के हों, आप देखेंगे अपने बच्चों को वीआईपी स्कूलों में पढ़ाएंगे और आम जनता किस तरह से पिसती है आप सभी जानते हैं, बेहतर जानते हैं। आप देखिए कि जो पाकिस्तान के पड़ोसी राज्य हमारा लगता है जम्मू कश्मीर की बात हो रही है, यहाँ आप देखते हैं महबूबा मुफ्ती के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। आप देखिए कि यहाँ के लोगों की किस तरह से भड़काती रहती है और उनके बच्चे देखिए आप लोग विदेश में पढ़ते हैं। कहाँ पढ़ते हैं? विदेश में पढ़ते हैं। और हमारे देश के बच्चों को आप देखिए किस दिशा में ले जाती हैं अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए। तो आप कह सकते हैं कि hina rabbani पढ़ी लिखी भी विदेश मंत्री है। और मेरा भी ऐसा मानना है कि देखिए पढ़ा लिखा विदेश मंत्री होना चाहिए। अभी आप देखिए हमारे जैस एस जयशंकर साहब काफ़ी पढ़े लिखे हैं, समझ रहे हैं आप लोग। 2002 में hina rabbani khar ने पिता की राजनीतिक विरासत को आगे बढ़ाने के लिए सियासत में कदम रखा। वह पहली बार मुजफ्फरगढ़ से सांसद चुनी और इसके बाद उन्हें शौकत अजीज की सरकार में इकोनॉमिक अफेयर्स मामलों का राज्य मंत्री भी बनाया गया था। 2008 में फिर से वह चुनाव जीत गई और इस बार उन्हें केंद्रीय वित्त और उद्योग विकास विभाग का राज्य मंत्री बनाया गया। और ऐसा हमारे देश में भी आप देख जानते हैं कि देखिए पिता के बाद पुत्र या पुत्र नहीं है तो बेटी, पुत्री, उसकी राजनीतिक जो भी विरासत रहती है उसे संभालती है। हमारे देश में आप देखिए कई राजनीतिक परिवार आपको देखने को मिल जाएंगे, जिनके बाद आपने देखा है कि पिता गांधी परिवार देख लीजिए, उसके बाद आप देखिए कि यूपी में अखिलेश यादव परिवार, शरद पवार, और महाराष्ट्र में आप लोग बाल ठाकरे साहब को देख लीजिए, बिहार जाइए आप लोग किसे देख लीजिए, लालू परिवार को देख लीजिए। तो ये आप देखिए कि कोई किसी भी तरह की विरासत हो, बाप के बाद पुत्र को ही मिलती है। आप देखिए अखिलेश यादव के चाचा शिवपाल यादव कोशिश ही करते रह गए, उन्हें कुछ हाथ नहीं लगा। तो ये हमारे देश की हकीकत है और किसी भी देश की हकीकत है। पीपीपी में आते ही बिलावल ने से नजदीकियां बढ़ गईं। सन 2002 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग के बैनर तले चुनाव लड़ने वाली हिना 2008 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीपीपी के साथ जुड़ गई और यहीं से उनकी और पीपीपी के युवा नेता बिलावल भुट्टो की नजदीकियां बढ़ गई थी। और आप देखें बिलावल भुट्टो के साथ भी इनके जो भी संबंध रहे हैं वो भी काफ़ी चर्चा में रहे हैं दुनिया भर में। विदेश मंत्री बन गई थी 2011 में। 2011 में हिना को विदेश राज्य मंत्री बनाया गया था। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हिना की खूबसूरती के चर्चे होने लगे और विदेश मंत्री बनने के बाद हिना दो दिन के भारत दौरे पर भी आई थी और उनकी तस्वीर खूब सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी उस समय। और आप देखिए कि हमारा गुजरात हो, फिर राजस्थान हो, पंजाब हो, या फिर आप देखिए जम्मू कश्मीर हो या लद्दाख हो, इन सभी राज्यों की सीमा आप देखें पाकिस्तान से, पड़ोसी राज्य से, देश से लगती हैं। ये आपको दिख रहे होंगे बिलावल भुट्टो हैं, ये आप देखेंगे hina rabbani khar हैं। बिलावल के साथ इसके के चर्चे भी काफ़ी चर्चा में रहे थे, बता चुका हूँ। पीपीपी चीफ बिलावल भुट्टो और hina rabbani के इसके के चर्चे भी खूब होते हैं। पाकिस्तान की अलग अलग मीडिया ने दावा किया है कि एक बार दोनों को राष्ट्रपति आसिफ अली जरदारी के सरकारी आवास में आवास में आपत्तिजनक हालत में देखा गया था। इसके बाद जरदारी ने बिलावल और हिना के मोबाइल रिकॉर्ड चेक किए थे, तब दोनों के अवैध संबंध के बारे में मालूम चला था।
ये जन्मदिन पर कुछ यूं विश किया। 21 सितंबर 2011 की बात है। रब्बानी ने बिलावल को जन्मदिन पर बधाई दी थी और ग्रीटिंग कार्ड भी भेजा था। इसमें एक मैसेज लिखा था कि हमारा रिश्ता कभी ना बदलते बदलने वाला शाश्वत है और जल्द ही हम एक हो जाएंगे। तो इससे भी आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं इनके प्रेम कहानी की। हिना के आपको बता दूं कि भाई रजा रब्बानी खार भी नेशनल असेंबली के सदस्य हैं और 2018 में रजा पंजाब की मुजफ्फरगढ़ 3 सीट से आप देखेंगे ये पीपीके के पीपीपी के टिकट पर जीते थे। और अभी जो नई मंत्रियों की को शपथ दिलाई गई है, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ के मंत्रिमंडल के 37 सदस्यों ने कई दिन के विलंब के बाद आखिरकार पंजाब आखिरकार मंगलवार को पद की शपथ ली है। इसमें hina rabbani भी शामिल हैं। और राष्ट्रपति आरिफ अलवी की शपथ दिलाने से इनकार करने के बाद सीनेट के अध्यक्ष सादिक संजरानी ने उन्हें शपथ दिलाई है। और मंत्रिमंडल के सदस्यों को सोमवार को शपथ ग्रहण करनी थी, लेकिन राष्ट्रपति अलवी के उन्हें शपथ दिलाने से इनकार करने के बाद शपथ समारोह स्थगित हो गया था और जो आपका मंगलवार को हुआ है। अब आप देखिए पाकिस्तान में सरकार कब तक शहबाज शरीफ सत्ता संभाले रहते हैं, कब ये सत्ता से बेदखल हो जाते हैं, ये कहना बड़ा मुश्किल रहता है। क्योंकि आप देखिए यहाँ का सेना का डायरेक्ट या इनडायरेक्ट हस्तक्षेप रहता है। अगर आप देखिए कि सेना के हिसाब से ये काम करते रहे तो बने रहेंगे, और अभी आने वाले समय में चुनाव भी है, तो आप समझ सकते हैं कि हमारे देश में सेना का ऐसा हस्तक्षेप नहीं रहता है। आप देखते हैं कि हमारी सेना का कर्तव्य है रक्षा करना, और वो बेहतर तरीके से रक्षा करती भी है, अपना पूरा कर्तव्य निभाती भी है। और हमारे देश के राजनेताओं का काम है राजनीति करना, तो वो अपना भी काम करते रहते हैं। लेकिन पाकिस्तान में दोनों मिले जुले रहते हैं और वहाँ हम लोगों को देखने को मिलेगा प्रधानमंत्री से ज़्यादा वहाँ के सेना प्रमुख की चलती है, वहाँ के सेना प्रमुख की अपनी कंपनियाँ हैं सेना की, तो आप समझ सकते हैं क्या स्थिति रहती होगी। चलिए खैर क्या रहता है। और अभी आपने देखा होगा कि इन्होंने एक पत्र लिखा हुआ है हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब को, जम्मू कश्मीर पर शांति लेकर बात हो रही है, लेकिन आप देखते हैं कि इस आतंकी घटनाओं को मदद करते रहते हैं आतंकियों को, और आप आए दिन सुनते रहते हैं जम्मू कश्मीर में आतंकी हमले की घटनाएं हो रही हैं और कभी आप रुकने का नाम ही नहीं लेती हैं। तो हमारे प्रधानमंत्री ने भी आपने देखा होगा इशारों इशारों में कह दिया था कि जब तक आप शांति नहीं बनाते, जब तक आतंकवादियों को फंडिंग या उन्हें ख़त्म नहीं करते तब तक शांति बनाना बड़ा मुश्किल है। और यहाँ की पाकिस्तान की हालत भी जर्जर हो चुकी है, भुखमरी हो, महंगाई हो, कर्ज के नीचे दब चुका है, चाइना का इतना कर्ज हो चुका है उस पर। तो यही हालत है। अब क्या किस तरह से निपटता है ये तो आने वाला वक्त ही बता आएगा, ठीक है।